नमस्कार दोस्तों मैं उदय वी एन केटी स्टेडी पुरोटल के यूटूब चनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज हम इस वीटियो में सामाजी केवं ग्रावडी परिवेस खंड से टाप 20 महत्पुल प्रसनों के बारे में पढ़ेंगे यदि आप यूपी लेकपाल की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए यह खंड काफी इंपॉर्टेंट है यह खंड जो है राजय से लेकपाल या चकबंदी लेकपाल इसमें एक अम्भीम का निवाता है हम सब डेली दोपर 12 बजे जो है इस खंड से टाप 20 महत्पुल प्रसनों का सेट करते हैं आज इसका सेट नमबर 41 है इससे पल या सब 40 सेट इसका कर चुके हैं यदि आप 40 सेट पूरा देखना चाहते हैं तो आपको सब वीडियो प्रेलिस्ट मिल जाएगा वाँ से आप देख लिजिएगा यदि दोस्तों आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ ही बेल आइकेन को भी प्रेस कर लिजिए तो चलिए शुरू करते हैं देखे आज का हमारा पहला प्रसन है एर मापन की एक इकाई है इसे किसके मापन है तो परियुक्त किया जाता है बताईए एर मापन की एक इकाई है इसे किसके मापन है तो परियुक्त किया जाता है लंबाई के कि आयतन के कि छेत्फल के कि घनतो के देखे पहले का जो होगा यहां पर option number इसका C सही होगा देखे छेत्रफल के मापन की एर की काई है तो पहले का option number है यहां पर सही होगा अगला प्रसन देखते हैं प्रसन number 2 इसे बताईए निमनलखित में से कौन सा एक इकड़ के बराबर है बताई निमनलखित में से जो होगा इसका D सही होगा तो देखे एक एक एकड़ के जो सभी बराबर होते हैं एक एकड़ में 48-48 वर के गज़ भी होता है 0-0-4-0-4-8 हेक्टेर भी होता है और 120 वा भी होता है तो इससे आप याद रखिएगा अगला प्रसन देखते हैं प्रसन नमबर 3 इससे बताईए किस भी होस्था में भूमी पर ग्राम समधाय का संयुक्त स्वामी तो होता था बताईए जमिदारी की महलवारी भी होस्था में की कास्तकारी भी होस्था में की रयातवारी भी होस्था में तो देखे तीसरे का आपसन नमबर प्रस नमबर चार इसे बताइए गरामिल अवस्थापना जिसको अंगरेजी में रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर कहा जाता है विकास कोस का बित्य किया जा रहा है बताइए गरामिल अवस्थापना यानि रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर विकास कोस का बित्य निगम किया जा रहा ग्रामिट विकास मंतराले द्वारा की भारती रीज और बैंक द्वारा की नाबाड यहां पर देखिए की नाबाड द्वारा की कुछ चूने हो여 राश्ठीकित बैंकों द्वारा तो देखिए इसका आप्सण नमबर सी सही होगा रूरर इंफ्रास्ट्रक्चर विकास को उसका जो बित्ति किया जा रहा है और नावाड त्वारा किया जा रहा है तो चोथे का आपसन नमबर सी सही हो जाएगा अगला प्रसन देखते हैं प्रसन नमबर पांच है इसे बताईए गरामीड छेतरों में कमजोर वर्गों विकास कर महिलाओं और बच्चों की स्वास्टा सेवाओं की पहुंच सुनिश्चित करने की पहली कड़ी है बताईए मातिरित स्वास्टे कारकरम है कि स्वास्टा मिस आपक आशा होती हैं तो देखें इसे याद रखेंगा तो पांच का आपसर नमबर यह जो होगा यहाँ पर इसका आपसर नमबर सही हो जाएगा अगला प्रसन देखते हैं प्रसन नम्बर 6 इसे बताईए आसा निमलखित में से किसे संबंदित है चिकिसक से कि चिकिसा प्रभारी से कि स्वास अधिकारी से कि सामाजी स्वास से कार्य करता से देखिए 6 का आपसन नम्बर जो होगा यहाँ पर जो होगा डी सही होगा आसा ज अगम बिंदों में प्लेंटेबल पर प्लांट करने के लिए किया जाता है बताई कि यहां पर विक्रण की ट्राउसिंग की प्रतिछेदन की यह सभी तो देखिए साथ का जो होगा यहां पर इसका आपसर नमबर सी सही होगा अगम बिंदों में प्लेंटेबल पर प्लांट कर करने के लिए जो है प्रतिछे दन किया जाता है तो साथ का जो होगा यहां पर आपसर नमबर सी जो होगा सही होगा प्रतिछे दन किया जाता है अगला परसन देखते हैं परसन नमबर आठ इसे बताईए लेवल यह अंतर सी इस्टा पठनाग पढ़ना चाहिए बताईए उप परसे नीचे क्यों पढ़ना चाहिए तो आठका आपसर नंबर है सही हो जाएगा यह दोस्तों आप यूपी के किसी भी एक्जाम के त्यारी कर रहे हैं तो देखें इस चैनल के द्वारा यूपी स्पेशल जीके भी पढ़ा जाता है जो रोज दो फट डेली दो बजे तो इस बूट चाहिए तो देखें इसका जो होगा आपसर नंबर ड़ी सही होगा पंजाब माचल परदेश सता घरियाणा में जो है भूत छेत्फञ के माकन है तो जो परियुक्त किया जाता है तो नौका आपसर नंबर ड़ी सही हो जाएगा अगला प्रसन देखते हैं प्रत नमबर 10 इसे बताईए निम्नल खित में से कौन से भूठ छेत्फल मापन की इकाई नहीं है या बताईए करम की एकड की कैनार की अंकनम तो देखे 10 का जो होगा आफसर नमBER इसका एंस होगा करम जो है जो भूजь छत्पल मापन की काई नहीं है तो 10 का आफसर नमबर सभी हो जाएगा अगला प्रसने देखते हैं प्रसन नमबर 11 इसे बताइए एक साजानी जरीब की लंबाई कितनी होती है बताइए एक साजानी जरीब की लंबाई कितनी होती है यदि दोस्तों आप खसरा खतवनी सभी के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो मैंने अरड़ी एक वीडियो बना दिया है वीडियो आप देख लिजेगा खसरा खतवनी रोजनामचा गाउं का नक्सा जिल्द बंद बस्त इन सभी के बारे में मैंने पढ़ा दिया है तो आप ज ounce photo 192 पूर तो देखे इसका जो होगा da ej astrology गंटारी जरीव की जो लंबाई होती है 132 पूरती है तो बाहर है का आपने की पर होगा लंबाई मापने की प्रम प्रागेति काई जो है यह सभी है मील फरलांग गज सभी है तो तेरा कहा आपसे नंबर डी सही होगा देखिए दोस्तों हम सब जितना प्रसन आज यह पढ़ा है यह सभी जो है प्रिवियस एर के गजाम में पूछे गए प्रसन है तो इसलिए देखिए आगणा प्रसन देखते हैं प्रसन नंबर चवोदे बताए रप हियर का प्रोडेज इसका नंबर निम्र इसका सभी ऊगाए यह एँपार देते अंपर कल सैंगलर होगा। अगला प्रसन देखते हैं प्रसन नमबर 15 इसे बताईए वास्तिक जाम युत्तर दथा चुमकी जाम युत्तर के बीच 36 कौण कहलाता है बताईए नमन कोण की चुमकी मान की दिक मान की संस्रिती अगला प्रसन देखते हैं प्रसन नमबर 16 इसे बताईए जब सुई उत्तर दिशा को इंगित करे तो प्रिजम के अंतरगा तब पठनाग होना चाहिए बताईए प्रसन नमबर 17 इसे बताईए भारती ग्रामिर समाज को बाटा जा सकता है बताईए मुखेत किसके आधार पर जमीन दारवर गें कास्द कारव सब्सक्राइब के अनतरवत कि ऊठी समाज योगा आफशन मपरसी अर्षी इसको समझें, याद केजिए, अगला प्रसंद देखते हैं, प्रसंद नमबर 18 से बताइए, विभीन परिस्थित्यों में नाप लेने में सबसे कम तुरूट होती है, बताइए, किस चेंज से होती है, किस परिच्छी चेंज से, किस पाथ फीजा से, कि इन्वार फीटा से, कि पार इक्षेतर के मापन में, जो दिखे 18 का जो होगा, आपसन नमबर जो होगा, इसका, सी से जोगा, तो देखिए, इन्वार फीटा से जो है, नाप लेने में सबसे कम तुरूट होती है, तो इसका आपसन नमबर सी से जोगा, इसे आप याद रखेगा, अगला प्रसंद प्रसंद नमबर 19 से बताइए, छोटे खसकों का मापन होता है, बताइए, इस पार टेप से, कि नुवार फीता से, कि दाज के टेप से, कि साधार चेन से, तो देखिए, छोटे खसकों का जो मापन होता है, वो साधार चेन से होता है, तो 19 से जोगा, इसे जाद रखेगा, दोस्तों आपका जितना प्रसन सही हो रहा है कमेंट बाक्स में जोर बता दीजेगा कि आपका कितना प्रसन सही हुआ और वीडियो अच्छा लग रहा है वीडियो को लाई जोर कर दीजिए अगला प्रसन देखते हैं प्रसन नंबर 20 इसे बताईए सर तामस मुनरो किसर भूराजस बंदबस से संबंद थे रहत्वारी बंदबस कि महलबाड़ी बंदबस कि अस्थाई बंदबस कि उपयुक्त में से कोई नहीं तो देखिए इसका अफ्सन नंबर जो होगा यह सही होगा सर्टामस मुन्दरों जो थे वो रहत्वारी बंदवास से संबंध थे तो इसका अप्सन नमबर यह सही होगा तो दोस्तों आज का यह आखरी प्रसंता यह दि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाई जूर कर दिजिए आज इस वीडियो में तरह आए दोस्तों हम देश के अगले भाग में नमस्कार